अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to our channel. आज हम बना रहे हैं barbecue chicken with boiled rice and sauteed vegetables. इसके लिए हम सबसे पहले चिकन को Marinade करेंगे। मैरिनेशन के लिए हमने एक बाउल में लिया है एक Tsp Ginger Powder, एक Tsp Garlic Powder, नमक हस्ब ज़ायका, एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक Tsp हल्दी पाउडर, एक टेबलस्पून धनिया पाउडर, एक टेबलस्पून ज़ीरा पाउडर और एक टेबलस्पून Paprika Powder. अब हम इसके अंदर एक पाव दही शामिल करेंगे और तमाम मसालों को अच्छे तरीके से दही में मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसके अंदर चिकन के पीसेस शामिल कर देंगे। हमने आधा किलो हड्डी वाली चिकन यूज़ की है, आप चाहें तो इसमें बोनलेस चिकन भी यूज़ कर सकते हैं। चिकन को अच्छे तरीके से मसाले में मिक्स कर लेंगे। हमने तीन से चार आलूओं को वेजेस की शेप में काट के रख लिया था, इनको भी हम चिकन के साथ ही मसाले में मिक्स कर लेंगे और दो घंटे के लिए इसको हम Marinade करके रख देंगे। जितनी देर में हमारी चिकन Marinade हो रही है, हम सब्जियों की तैयारी कर लेते हैं। एक कढ़ाई में दो से तीन टेबलस्पून तेल गरम कर लेंगे और इसके अंदर हम एक कप मटर शामिल कर देंगे। मटर को हम एक से दो मिनट के लिए अच्छे तरीके से फ्राई करेंगे। थोड़ा सा पानी डालेंगे और मटर को हम गला लेंगे। हमने फ्रेश मटर का इस्तेमाल किया है और फ्रेश मटर बहुत जल्दी से गल जाती है, इसलिए हम इसको बहुत थोड़ा सा पानी डाल के तीन से चार मिनट के लिए ढक के पकाएंगे Medium फ्लेम पे, ताकि मटर अच्छी सी गल जाए। ये देखिए मटर जो है वो गल चुकी है। अब हम इसके अंदर बाकी की सब्जियां भी शामिल करेंगे। हमने दो हरी प्याज का सफ़ेद वाला हिस्सा मटर में डाल दिया है। अब हम इसको अच्छे तरीके से फ्राई कर लेंगे एक से दो मिनट के लिए। अब हम इसमें एक छोटी सी बंद गोभी बारीक कटी हुई और दो अदद गाजर जूलियन कट की हुई शामिल कर देंगे और अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। एक से दो मिनट के लिए हम सब्जियों को फ्राई करेंगे। अब हम इसके अंदर शामिल करेंगे नमक हस्ब ज़ायका और एक टेबलस्पून काली मिर्च पाउडर। आप एक टेबलस्पून सफ़ेद मिर्च पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं। अब हम सब्जियों को अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और तीन से चार मिनट के लिए इनको फ्राई करेंगे। हम सब्जियों को बहुत देर नहीं पकाएंगे, हमें इनको क्रंची सा ही रखना है। ज़्यादा देर पकाएंगे तो ये सॉगी हो जाएंगी। आखिर में हमने बारीक कटी हुई शिमला मिर्च और हरी प्याज का हरा वाला हिस्सा भी इसके अंदर डाल दिया है अब हम तमाम सब्जियों को एक दफ़ा फिर से अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। एक से दो मिनट के लिए इनको मज़ीद फ्राई करेंगे और फिर हम चूल्हे को बंद कर देंगे। सब्जियां हमारी तैयार हो गई हैं। अब हम चिकन पका लेंगे। हमने एक कढ़ाई में फिर से तेल गरम कर लिया है और इसके अंदर हम चिकन और आलू डाल देंगे जो हमने Marinade करके रखे थे। इसको हम Medium से हाई फ्लेम पे पकने के लिए रख देंगे। दही जो है वो बहुत ज़्यादा पानी छोड़ देता है, इसलिए हम चिकन और आलू को Medium से हाई फ्लेम पे पकाएंगे ढक के। इतनी देर पकाएंगे कि पानी जो है वो सारा खुश्क हो जाए और मसाला जो है वो बहुत अच्छा सा ड्राई ड्राई सा रेडी हो जाए। ये देखिए चिकन और आलू अच्छे से गल चुके हैं और मसाला कितना अच्छा सा तैयार हो गया है। अब हम इसको कोयले की धुनी दे देंगे ताकि इसके अंदर बहुत अच्छा सा बारबेक्यू वाला टेस्ट और बारबेक्यू वाली स्मेल आ जाए। कोयले को दहका लिया था हमने, वो हम चिकन और आलू के बीच में फॉइल में करके रख देंगे। थोड़ा सा ऑयल कोयले पे ड्रिजल करेंगे और इसको 10 मिनट के लिए ढक के रख देंगे। हमारी चिकन भी तैयार हो गई है। अब हम डिश को असेंबल करेंगे। हमने एक डिश की बेस में बॉइल्ड राइस लगा लिए हैं। इनके ऊपर हम सब्जियां सजा लेंगे और बीच में हम चिकन और आलू के पीसेस सजा लेंगे। ये डिश बड़ी ही सिंपल है और बहुत ही मज़ेदार है। सब्जियों की वजह से ये बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है। अब हम इसके ऊपर सजाने के लिए सॉस तैयार करते हैं। एक बाउल में हमने एक कप मायोनीज़ ले लिया है और इसके अंदर हम चिली गार्लिक सॉस और रेड हॉट सॉस शामिल करेंगे और अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा है अभी, तो इसलिए हम इसके अंदर थोड़ा सा पानी शामिल करेंगे और फिर से अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। मेरे पास बारबेक्यू वाला मायोनीज़ था तो मैंने वो भी इसके अंदर थोड़ा सा मिक्स कर लिया है, जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आपके पास नहीं है तो आप ना शामिल करें। हमें इसको इस तरीके से पतली कंसिस्टेंसी में रखना है ताकि हम इसको ऊपर आराम से ड्रिज़ल कर सकें। इस तरीके से हम अपने डिश के ऊपर मायोनीज़ को ड्रिज़ल कर लेंगे और इसको हम सर्व करेंगे। आप लोग ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें फीडबैक दीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। For more videos, please subscribe to our channel, press the bell icon, like, comment and share. Thanks for watching.